25 दिनों के अंदर ढह गया साम्राज्य, अमीरों की लिस्ट पे अब कहाँ है गौतम अडानी? गौतम अडानी धीरे धीरे अरबपतियों की लिस्ट से नीचे आते जा रहे हैं। यह भारतीय अरबपति कभी अंबानी से ऊपर दुनिया के सबसे अमीरों की लिस्ट में तीसरे स्थान पर कब्जा जमाए थे। पिछले 25 दिनों में इनकी तबाही चली आ रही है और अडानी अब सबसे अमीरों की लिस्ट में सूची में टॉप टेन में भी नहीं रह चुके हैं। वहीं रविवार को जारी विश्व के अमीरों की लिस्ट में अडानी चौबीसवें नंबर पर पहुँच चुके हैं। 25 जनवरी को फोर्ब्स पत्रिका के अमीरों की लिस्ट में अडानी दुनिया के तीसरे अमीर व्यक्ति थे। वहीं ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स का कहना है कि 25 तारीख शाम पाँच बजे अडानी की संपत्ति कीमत लगभग 119 अरब यानी 11,900 अरब डॉलर आंकी गई थी। और उसके बाद अमेरिका के हिंडनबर्ग रिसर्च की विवादास्पद रिपोर्ट चर्चा में आया, जहां कंपनी ने अडानी पर हेराफेरी शेयर की कीमत बढ़ाने का आरोप लगाया। उसके बाद अडानी के शेयर्स की कीमत में रिकॉर्ड तोड़ गिरावट आनी शुरू हो गई। वहीं बताया जा रहा है कि नतीजा यह निकला जिससे पहले 25 दिनों में अडानी की संपत्ति एक झटके में आधे से ज्यादा गिरकर 5 ट्रिलियन के नीचे आ गई। वहीं रविवार सुबह फोर्ब्स मैगजीन की अमीरों की लिस्ट के मुताबिक अडानी की संपत्ति 4,970 अरब डॉलर ही रह गई है। वहीं स्वाभाविक तौर पर इससे दुनिया में सबसे अमीरों की लिस्ट पर अडानी की जगह पर एक खास असर पड़ा है। पिछले 25 दिनों में अडानी ने शेयर बाजार में खुद को ऊपर उठाने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। अडानी ने अपने कर्ज चुकाने का वादा किया, कर्ज का कुछ हिस्सा चुकाया भी और इसके अलावा उन्होंने पिछले तीन महीने के मुनाफे का हिसाब भी पब्लिक कर दिया है। उन्होंने इस तरह के तर्क दिखाकर भी अडानी समूह पर लगने वाले आरोप का खंडन किया गया। अडानी ग्रुप के शेयर की कीमत थोड़ी बढ़ी, लेकिन उसके बाद इसमें फिर से गिरावट आनी शुरू हो गई है। वहीं बताया जा रहा है कि अडानी 1980 के दशक से व्यापार में है, मुख्य रूप से बंदरगाहों, हवाई अड्डों और बिजली उत्पादन कंपनियों के कारोबार में शामिल रहे हैं। हालांकि तीन साल पहले अडानी की संपत्ति 8.9 अरब डॉलर आंकी गई थी, लेकिन आपको बता दें उसके बाद अडानी रफ्तार पकड़ ली। सन 2021 में अडानी की कुल संपत्ति 4 ट्रिलियन आंकी गई। अगले साल यानी सन 2022 फरवरी को यह संपत्ति लगभग दोगुनी हो गई, यानी 8,850 अरब डॉलर। संपत्ति के मालिक अडानी पहले एशिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति थे और इसके बाद दुनिया के अमीरों की लिस्ट में वो तीसरे स्थान पर आ गए थे, लेकिन अब वो चौबीसवें स्थान पर अपना पायदान जमाए हुए हैं। एक हिंडनबर्ग की रिसर्च ने उनके पूरे पूरे साम्राज्य को एकदम हिलाकर रख दिया। दरअसल अपनी राय कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। मिलेंगे आपको अगली बड़ी अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।